राजस्तान के बाद अम मद्ध प्रदेश को लेकर यहां राश्टी अदेश जेपी नड़ा के आवास पे मीटिंग चल लई है यहां मद्ध प्रदेश को लेकर दो चरणों में मीटिंग चल लई है केंद्री मंत्री आमिशा, राष्टी देज जेपी नड़ा ने पहले प्रहलाद पटेल, नरियन सिंग तोमर और जोत्रियादत सिंधिया के साथ बैठे की इसके बाद अमध्द प्रदेश के सीम डाक्टर मोहन यादव भी मीटिंग में पहुच गए है वहीं अगर बात करें, 36 गड़ को लेकर करीब 1,5 गंटे तक राष्टी अध्यच जेपी नड़ा के आवास पर मीटिंग चली चर्चा ये है कि 10 नामों पर मुहर लग चुकी है जिसमें महिलाओं को भी भागीदारी शुनिश्चित की जाएगी और नए चेहरे को भी शामिल किया जाएगा और ये जो कैबिनेट बनेगी वो 2024 को ध्यान में रखकर बनेगी इसमें जाती और छेत्री समी करण को भी साधा जाएगा वहीं मध्यप्रदेश को लेकर अभी मीटिंग जारी है और आदे गंटे तक और मीटिंग चले के सम्वाना है अब मध्यप्रदेश के लिए बात चल रही है जेपी नडडा के आवास पर संदीप बता रहे है मध्यप्रदेश के मुक्ष मंत्री पहुंच गए हैं और यहां पर बैठक जो है वह शुरू हो चुकी है डॉक्टर मोहन गया थाओ, साथ ही साथ दोनों डिप्टी सीम जो हैं, वो भी उनके साथ मौझूद हैं, वीडी शर्मा जो हैं, वो भी प्रदेश अध्यक्ष वो भी गए हुएं दिली दोरे पर, और इस वक्त जुजानकारी हमारे सयोगी संदीप दे रहे हैं, कौन-कौन संदीप से कौन-कौन मौझूद हैं, क्या मुख्यमंत्री केवल का हैं, दोनों डिप्टी सीम और प्रदेश अध्यक्ष भी मौझूद हैं, देखें, मद्ध प्रदेश को लेकर बहुत अहम मीटिंग चले, क्योंको अभी तक राजस्थान और 36 गड़ को मीटिंग हुई थ उसमें सभी लोगों की एक साथ मीटिंग हुई थी, लेकिन मद्ध प्रदेश को जो सीनर लेडर हैं, और जो पहले केंदरी टीम का हिस्सा रह चुके हैं, चाहें वो राष्ट्री पताधिकारी रह चुके हैं, खासकर कैलास वीजेवरगी हैं, प्रहलाद पठेल हैं, और न मंत्री मंदल को लेकर मंधन किया जा रहा है, अब कुछी देर में इसको इशपष्ट भी कर दिया जाएगा, क्योंकि मद्ध प्रदेश के जो भी दिप्टी सीम है, वो भी यहां पर आ चुके हैं, और सीम आ चुके हैं, अम मंत्री मंदल को लेकर विस्तार से मीटिंग चल मंद्सुक मंदाविया से विश्नुदेव साहिर ने मुलाकात की है, दोनों डिप्टी सीम भी उनके साथ मौजूद रहे हैं, यह दिल्ली से बड़ी खबर आपको बता रही हैं, और चुनाओ में भी इंद्रिया स्वास तो मंत्री जो हैं, वो लगे हुए थे और बीजेप मंत्री मंदल कैसा होगा, उसको लेकर भी चर्चा हो रही है, और उसको लेकर भी मीटिंग हो रही है, तो बाकी केंद्रिया ने तेरे तुरसे भी मुलाकात करने का सिलसिला जो है, पूरी टीम 36 गड़ के इस वक्त मुख्य मंत्री के अगवाई में पहुँची हुई है, अल भी लिखते हैं कि जिहादी और अपराधियों को उचेतावनी दे रहे हैं कि 36 गड़ छोड़ कर चले जाएं, अपराधी और जिहादी उन पर कानून का बुल्डोजर चले गाए, प्रकार से अल्टीमेटम दे दिया किया आपराधियों को डिप्टी सीम के द्वारा के प्र चले बात अगले खबर के करते हैं और बहुत अहम खबर है, यहाँ पर दस पहाडी कुरवा मजदूर जो हैं दिल्ली में बंधक बना लिये गए हैं और यह हम नहीं कह रहे हैं बलकि यह खुद पहाडी कुरवा मजदूर कहे भी रहें और गहार भी लगा रहें कि हमको यहा आपसी कराई जाए उनको यहां से जो बंदक बना लिया गया है उनको यहां से आजाद कराया जाए दरसल ज्यादा मजदूरी का जहासा देकर इन मजदूरों को यहां से ले जाया गया था मैन पार्ट वापस लोटना चाहता है मजदूर और वहां से आने नहीं दिया जा रहा मजदूरी की मजदूरी जब मांगी जाती तो मजदूरी तक नहीं दी जाती आने भी नहीं दिया जारा ऐसे में प्रशासन से गोहर लगाई है शासन से गोहर लगाई है हाला कि इस मामले में अभी तक खबर ये जो मिली है उसके मताबिक इस पर अभी तक संग्यान प्रिशासन शासन के द्वारा लिया नहीं गया है घर बाले परिशान है जावो इसे बोलत रहें लेकिन नहीं एक देन बोलत रहें मेरा नाम है रोहीत मेरा पीता जी का नाम है बीफना तो मैंन पाट जाना चाहता हूं मैं यहां कमाने के लिए आया था दिल्ली तो जाने भी नहीं दे रहे हैं पैसा रुप्या भे मांगते हैं तो नहीं देते हैं तो अबी तक इस खबर पर संगयान प्रशासन के तरफ से लिया नहीं गया उमीद करते हैं कि जल से जल संगयान लेकर नोगSome IQ को आजाद कराया ज़ााै बढ़ती है अगली खबर की तरफ गर्यावन से खबर आपको बता रहे हैं जहाँ पर तेज रफ़तार का कहर देखने को मिला है और तेज रफ़तार का कहर आप देखिए तस्पीरों में आपको नजर आ जाएगा यहाँ पर कार और ट्रेक्टर की भिलंत हो जाती है नैनो कार यहाँ पर नजर आ रही है यह और इतनी तेज भिलंत थी कि आप देखिए दो टुकलों में ट्रेक्टर बढ़ गया ट्रेक्टर के दो टुकले हो गए गौर घाट मोल पर यह हादसा हुआ और कार की भी हालत क्या ह इस तस्वीर में देखकर आप अंदासा लगा पाएंगे। इस तस्वीर में देखकर आप अंदासा लगा पाएंगे। इस तस्वीर में देखकर आप अंदासा लगा पाएंगे। और इस मेराथन में इस धावक ने भी अपना रिजिस्ट्रीशन कराया था बताया ये जो रहा है कि एक निजी कमपनी में इंजीनियर के पत पर ये तैनात थे और नवा रायपूर में मेराथन का यूजन किया गया। मेराथन में इन्हों ने भी हिस्सा लिया था और डौल लगाई लेकिन नचानक से इनको घबराट होने लगी और बेहुशी हो गई बाद में इलाज के लिए जब तक ले जाया जाता तब तक इन्हों ने दम दो दिया। रायपूर से खबर आपको बता रहे हैं जहां पर आरोपियों का पुलिस ने जुलूस निकालने का काम किया है और 18 अरोपी जिनको गिरफतार किया गया था अलग अलग मामलों के ये आरोपी बताए जाते हैं पुलिस ने इनका जुलूस निकाला है कई मामलों में इन लोगों की गिरफतारी की गई है अलग अलग मामलों को लेकर पुलिस ने ये कारवाई की थी और इनको गिरफतार किया अब इनका जुलूस निकालने का काम भी प और कांकेर से खबर आपको बता रहे हैं जहांपर चश्मे की दुकान में आख लग गई ये घटना जो है शॉट सर्किट की वज़े से बताए गई है और जैसे ही घटना की जानकारी लोगों को लगी लोगों ने तुरंट इतला की फायर ब्रिगेड को फायर ब्रिगेड भी मौके पर पहुँची और जब देखा गया तो देखी एक कितनी भीशोनी आग थी इस तस्वीर को देखकर आप अंदासा लगा पाएंगे काफे मशकत फायर कर्मियों को यहां पर करनी पड़ी और आग को खाबू में तो कर लिया गया लेकिन जब तक आग को खाबू में किया गया तब तक काफे नुकसान हो गया बताया जारा है कि लाखों रुपए का नुकसान इस आग लगने की खटना में हुआ जगदलपुर के चित्रकोट वाटरफॉल की बात कर लेते हैं जुसे 36 गड़ का नियागरा भी कहा जाता है लेकिन अब इस चित्रकोट वाटरफॉल पर जो परियाटक जाने की चाह रखते थे अब उसके पास तक तो परियाटक जान नहीं पाएंगे दरसल लगातार जो हाथ से एक के बाद एक हो रहे हैं इसके बाद बस्दर पुलिस अलर्ट हो गई है और नए साल पर परियाटकों की आवाजाही को लेकर वाटरफॉल के चारों तरफ तार फैंसिंग करने की बात कही जा रही है पुलिस ने लोगों से वाटरफॉल के पास जाकर सेल्फी नहीं लेने की तिर से अपील भी की है पता दें कि चित्रकोट को मिनी नियागरा के नाम से भी जाना जाता है परेटर के सुरक्षा के लिए सबसे पहले तो वहां की जो नगर पंचाथ है उनसे थाना परभारी एस डियम और परेटर भाग के दोरा शीगरी एक मीटिंग ली जाने वाली है जिसमें सुरक्षा के जिरने माप दंड है किस प्रकार से पार्किंग नियमी तरफ करा सकते हैं पेटरोलिंग किस प्रकार से करा सकते हैं और चिकिससर सुईदा भी मुहिया कराने है तो अभी इस संब्द में मीटिंग आहूद जल इदर 36 गड़ में हाथियों का गहर और उत्पाद लगातार दीखने को मिल रहा है लगातार जंगली एक्षेतरों से निकल कर हाथि जो हैं रहाईशी आलाकों की तरफ पहुंच रहे हैं और काफी नुकसान पहुंचा रहे हैं दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं अलग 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 शेतरों की तस्वीरें एक तरफ पेंडरा जो हाथी प्रभावित अलाके में आता है तो दूसरी तरफ बलरामपुर जहां पर बड़ी संख्या में हाथी दिखे जाते हैं और विच्टरन करते रहते हैं दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं बलरामपुर की अगर बात की जाए तो यहां पर तेरा हाथियों का दल है जो रामानुज गंजो बन पर एक शेतर में डेरा डाले हुए है हाथियों ने हर हरपुर छतावा गांव में फसलों को खासा नुकसान पहुंचाया है ग्रामिनों में दह्शत है लोगों से जंगल में नजाने की अपील भी की जा रही है उधर पेंड़ा की बात करें तो यहां पर दो हाथिये जो हैं उनका कहर देखने को मिल रहा है काफी नुकसान उन्होंने पहुंचाया है खास तोर पर यह जैसे ही रात होती है यह रहाथी जो हैं यह जंगल से निकल कर रहाशी इलाके की तरफ वस्ती की तरफ गांव की तरफ आ जाते हैं और यहां पर नुकसान पहुंचाते हैं गुसरिया और पंट्रिक शेतर में को भी तोड रहे हैं और बन विभाग हाथ पर हाथ ले बैठा है चुलिए बढ़ते हैं आगे बात अकली खबर की धमतरी नगर निगम टैक्स वसूली के मामले में फिर से 60 साबित हो गया है दरसल नगर निगम को 795 करोड रुपए की टैक्स वसूली करनी है यानि करीब यह आ 800 करोड के आसपास कुछाता है लेकिन देखिए काम की गती की धीमी है और कितना ढिला रवाया है केवल और केवल 349 करोड रुपए की वसूली ही हो पाई है अब विकास के काम कैसे होंगे क्योंकि वसूली नहीं हो पा रही है टैक्स वसूला जाना चाहिए और यह नहीं हो और इसकी वजह नगर निगम का खराब प्रबंधन लचर और धीला रवया इसके पीछे कारण है आम लोग भी टैक्स जमा करने में कोई रुची नहीं दिखा रहे हैं इसी की वज़े से टैक्स वसूली आधी से भी कम हो पाई हैं पीटा बलादा बाजार में आवास योजना के हित्गराहियों से वसूली का मामला सामने आया है ये मामला ग्राम पर चायत करदा का बताया जाता है जो हम पर आवास योजना के हित्गराहियों से पांच से लेकर 25,000 रुपे तक की डिमैंड हो रही है आरोप यह है कि जियो ट्रैकिंग के नाम पर रोजगार सहायक निशाख खान जो है इनके पती है याकूब खान इनका नाम है और यही हित्गराहियों से बसूली करने में लगे है जनपत सीई ओ को खबर पहुँच चुकी है और वो कह रहे हैं कि हम इस मामले में जाच करवाए कि झांगी हुं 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 हुँ हुँ हुं हुर